इस Basant Panchami Special आज हम बनाएंगे जर्दा राइस या केसरी राइस या मीठे चावल भी इसे कहते हैं। हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे AYO Kitchen में स्वागत है। चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लेंगे एक बाउल। अब इसमें हम लेंगे बासमती राइस। हमने बासमती राइस एक कप ले रहे हैं। अभी देखिए इस तरह के हमने बासमती राइस लिए हैं। अब इसमें डाल लीजिए पानी। पानी डालते इसे अच्छी तरह से धो लीजिए। ये देखिए हमने इसे अच्छी तरह से धो लिए हैं। अब इसे पानी को हम छान लेंगे। तो ये हमने पानी को छान लिए। अब इसे साइड करके रख लेते हैं। गैस ऑन करके कढ़ाई हमने गरम कर लिया। अब इसमें हम डालेंगे पानी। पानी हम ले रहे हैं चार कप। जिस कप से हमने लिए थे चावल, चावल एक कप लिए और चार कप पानी। पानी को हमने सुखानी है चावल के साथ ही, इसलिए हम पानी चार कप ले रहे हैं। अब इसे कवर कर लेंगे और अच्छे से उबाल आने देंगे। जैसे ही पानी उबालना शुरू हो जाए, अब इसमें डाल देंगे चावल। जो चावल हमने धो के रखा था उसे हम इसमें डाल देंगे। अगर आपको पानी छानना है तो पानी आप उसे ज़्यादा डाल दीजिए। ज़्यादा हमने इसलिए पानी नहीं लिए हैं ताकि पानी को छान लेने से चावल का मिठास कम हो जाती है, इसीलिए हम पानी को इसमें ही सुखा रहे हैं। अब इसे कवर कर लेंगे और अच्छी तरह से इसे हम पकने के लिए छोड़ देंगे आठ दस मिनट। आठ दस मिनट ये देखिए थोड़ी सी हमारे चावल उबलने शुरू हो गई है। अब इसमें ऐड कर लेंगे एक तेज पत्ता, आठ दस का लौंग, एक इलायची, छोटी इलायची, इसे हम तोड़ के डाल रहे हैं। इससे क्या होगा ना, हमारे टेस्ट खुशबू बहुत अच्छी आती है। अब इसमें ऐड करेंगे केसरी कलर। ये देखिए थोड़ी सी बस इसमें डालनी है, ज़्यादा डालनी नहीं है, थोड़ी सी डालनी है। थोड़ी सी डालने से ही ये अच्छे से कलर आने लगती है। अगर आपके पास केसरी फूड कलर नहीं है तो आप थोड़ी सी हल्दी पाउडर ऐड कर सकते हैं। अब इसमें थोड़ी सी घी डाल दीजिए। घी डालने के बाद इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। घी हम इसीलिए डाल रहे हैं ताकि हमारे चावल जो बनेंगे खिले खिले बने, इसलिए हम इसमें घी डाल रहे हैं। घी के बदले में आप ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसे कवर कर लीजिए आठ दस मिनट। आठ दस मिनट बाद ये देखिए हमारे चावल अच्छे से खिले खिले बन के तैयार हो गए हैं। और इनमें से अगर आपको किसी चीज़ अगर पसंद नहीं है, जो चीज़ आप प्रसाद में इस्तेमाल नहीं करते उसे आप स्किप भी कर सकते हैं। दूसरी हमने एक कढ़ाई हमने गरम कर लिया, उसमें हम डाल लें एक चम्मच घी। घी को गर्म होने देते हैं। जैसे ही घी गर्म हो जाए उसमें डाल देंगे हम बादाम। बादाम को हम इस तरह से बीच में पीसेस कर लिए हैं। अब इसे थोड़ी सी भून लेनी है। बादाम भूनने में थोड़ी सी टाइम लगता है, इसलिए पहले बादाम को थोड़ी सी भून लेनी है। जैसे ही बादाम भून जाए अब इसमें हम ऐड करेंगे काजू।
काजू को भी हमने बीच में पीसेस कर लिए हैं। और ये हमने लिया है नारियल। नारियल हम सूखा नारियल लिए हैं। आप चाहे तो ताज़ा नारियल भी आप इसमें ऐड कर सकते हैं। अब इन सभी को अच्छे से भून लेनी है। भून लेने से थोड़ी सी ड्राई फ्रूट थोड़ी टेस्ट उसका अच्छा लगता है। आप चाहे तो इसे भी ऐड कर सकते हैं। थोड़ी घी में भूनने से टेस्ट उसका अच्छा लगता है, इसलिए हम इसमें घी में भून रहे हैं। ये हमारे भून गया है थोड़ी। अब इसमें ऐड कर लेंगे किशमिश। किशमिश इसलिए हम बाद में इसमें ऐड करें। किशमिश बहुत जल्दी भून के तैयार हो जाती है। बस किशमिश तो थोड़ी सी डालनी है, बस थोड़ी चलानी है, बस इतना में भून जाती है। इसलिए किशमिश को हमने बाद में ऐड किए हैं। अब इनमें से थोड़ी सी निकाल के हम इसे रख लेंगे ताकि इसे हम गार्निश करेंगे बाद में। ये हमने निकाल के साइड कर लिया। अब इसमें ऐड कर लीजिए चावल। जो चावल हमने बना के रखा था, पका के रखा था, यानी अब इसे ऐड कर लिए। अब इसमें ऐड कर लीजिए शुगर यानी चीनी। चीनी हम हाफ कप ले रहे हैं, एक कप चावल लिए थे तो हाफ कप चीनी इसमें डाल रहे हैं। आप अपने पसंद के हिसाब से मीठा कम ज़्यादा कर सकते हैं, कम भी कर सकते हैं, ज़्यादा भी कर सकते हैं, जितना आपको पसंद है मीठा खाना उसी हिसाब से आप चीनी ऐड कर सकते हैं। हाफ कप डालने से चीनी मीठा एकदम बराबर होती है। अब इसमें हम ऐड करेंगे केसर के दूध। दूध को हमने गर्म करके इसमें केसर डाल के रख लिए थे, इससे हमारे चावल को और टेस्टी बनाएंगे, तो इसलिए हम इसमें दूध और केसर इसमें थोड़ी सी ऐड कर लिए। आप चाहे तो इसे स्किप भी कर सकते, कोई ज़रूरी नहीं है। आप इसे कवर कर लेंगे बस दो तीन मिनट के लिए, थोड़ी देर बस। उसके बाद ये कवर निकाल के ये देखिए कितने अच्छे से हमारे चावल बन के तैयार हो गई है। अब इसे हम गैस ऑफ करके नीचे उतार लेंगे। ये हमने एक बाउल ले लिए। अब इसे हम चावल को निकाल लेते हैं। आप इसे इस तरह से गर्मा गर्म खाइए अपने खाने के लिए भी, या इस Basant Panchami Special आप इसे भोग चढ़ाइए, बहुत टेस्टी लगता है, बहुत ही अच्छा लगता है। अब इसमें जो ड्राई फ्रूट्स हमने बचा के थोड़ी सी निकाल के रखा था उसे इसके ऊपर गार्निश कर लेते हैं। और ये देखिए हमारे बन के तैयार हो गया है केसरी या पीली चावल या जर्दा राइस भी इसे कहते हैं। एक बार ट्राई कीजिएगा ज़रूर। आप इसे नॉर्मल दिन में भी बना के खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगता है। I hope कि मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, हेल्पफुल होगी। फिर हम मिलते हैं और एक नए वीडियो के साथ।